जब भी घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इस मूंग दाल के मंगौड़े को ज़रूर से बनाएँ। बहुत ही स्वादिष्ट सी सब्ज़ी बनती है। जब भी कुछ अलग खाना हो या हरी सब्ज़ी नहीं खाना हो तो इस सब्ज़ी को जो है ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। सबको ये बहुत पसंद आते हैं और चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी इसे खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस मज़ेदार सी recipe को कैसे बनाया जाता है।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और लाइक करें।
mangodi की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी हम mangodi लेंगे। तो कोई भी कटोरी आप सेट कर ले, ये देख सकते हैं थोड़े से बड़े वाले mangodi हैं, आपके पास जो भी हो उसे आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले इसे हम भिगोएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बोल ले लिया है। अब इसमें हम इसे डाल देंगे। डालने के बाद इसके ऊपर हम पानी डालेंगे। जब तक कि mangodi भीग ना जाए तब तक उतना ही पानी आप डाल लें। तो यहाँ पे एक गिलास या हाफ गिलास आपको पानी लग सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। अब क्या करेंगे, इसे हम दो मिनट के लिए भीगने देंगे, यानी कि दो मिनट के लिए हमें इसी तरह छोड़ देना है। दो मिनट होने के साथ ही इसे हम निकाल लेंगे, यानी कि पानी से बड़ी को हमें निकाल के रख लेना है। तो दो मिनट से ज़्यादा इसे बिल्कुल भी ना भिगोएं, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, मैं इसे निकाल लेती हूँ इस तरह से। तो इस तरह से निकाल लें। इसे भिगोने के दो फ़ायदे हैं। एक तो ये जो डस्ट होते हैं धूप में सुखाते समय, जब mangodi हम बनाते हैं धूप में सुखाते हैं इसे, तब इसमें इसके ऊपर जो है डस्ट वगैरह लग जाते हैं, वो भी निकल जाएंगे। और इस तरह से भिगो के रखने से ये बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं। तो दो फ़ायदे हैं इसके, इस तरह से ज़रूर से आप करें। अब दो मिनट के लिए इसी तरह आप छोड़ दें ताकि ये थोड़ा सा सूख जाए। उसके बाद इसे हम फ्राई करेंगे और इस पानी को आप फेंक दें। पानी में भीगने की वजह से थोड़ा सा ये सॉफ्ट भी हो जाते हैं और साइज़ में थोड़े से बड़े भी हो जाते हैं। अब क्या करेंगे, एक प्रेशर कुकर में मैं इसे बना रही हूँ ताकि ये जल्दी से बन जाए। आप इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन उसमें जो है टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल और इसे गर्म होने दें। गर्म होने के बाद ही हम इस बड़ी को इसमें डालेंगे। ध्यान रखें तेल को बहुत अच्छी तरह से गर्म कर लें, नहीं तो ये नीचे जाके चिपक जाएंगे। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब इसे हम मिक्स करेंगे और इसे हम लो फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे चार से पाँच मिनट जितना, या जब तक ये फ्राई ना हो जाए, बहुत अच्छा सा कलर ना आ जाए तब तक आप इसे भूनते रहें। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़े से mangodi जो हैं टूट गए हैं, कोई बात नहीं, ऐसे भी ग्रेवी में डालते समय हम mangodi को थोड़ा सा तोड़ देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कलर आना जो है ना स्टार्ट हो चुका है। इसी तरह आप इसे लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे जब तक कि कलर ना आ जाए तब तक इसे भूनते रहें। थोड़ी देर के बाद देख सकते हैं नीचे पैन जो है ना ये छोड़ देगी और बहुत ही अच्छा सा कलर आने लगेगा, तब जाके इसे हम निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर आने लग गया है। इस तरह से mangodi को फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इस प्रोसेस को ज़रूर करें और भिगो के ज़रूर ही इसे फ्राई करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और सेम कुकर में हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। तो यहाँ पे इस तरह से निकाल लें। निकालने के बाद जो है ना कुकर में, इसी कुकर में हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। दूसरी कुकर लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एकदम भी गंदा नहीं हुआ है कुकर। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से ये फ्राई हो चुके हैं। अब सेम कुकर में हम डालेंगे दो से तीन चम्मच जितना ऑयल। ऑयल ज़्यादा ना डालें क्योंकि हमने दो से तीन चम्मच जितना तेल हमने mangodi को फ्राई करते समय भी डाला था।
तो यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच ही तेल डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे थोड़े से खड़े मसाले, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच कसूरी मेथी, आठ से दस काली मिर्च, दो हरी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी और छोटा सा मैंने यहाँ पे जावित्री लिया है। जो भी गरम मसाला आपके घर में हो, खड़े मसाले आप उसे इसमें डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है, जो नहीं हो उसे आप स्किप कर सकते हैं। अब गरम मसाला को हम थोड़ी देर पकने देंगे, जब तक ये क्रैकल ना हो जाए तब तक इसे पका ले। उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक प्याज। ये बड़ा साइज़ का प्याज था जिसे मैंने एकदम महीन महीन काट लिया है, तो आप भी प्याज को एकदम से बारीक काट के ही इसमें डालें, या तो आप इसे पीस भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब इसे अच्छी तरह से आप भून ले जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर ना आ जाए। प्याज को आप अच्छी तरह से ज़रूर से भूनें क्योंकि इसी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा ग्रेवी में। तो यहाँ पे जो है दो से तीन मिनट आपको लग सकते हैं, लगातार चलाते हुए आप इसे भूनें। यहाँ पे देख सकते हैं कलर आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे इसे डाल दें। इसके बाद इसे भी आप अच्छी तरह से भून लें जब तक इसका कच्चापन निकल ना जाए। तो ध्यान रखें इसे आप अच्छी तरह से ज़रूर से भुनें। तो यहाँ पे आपको एक से दो मिनट जितना लग सकता है। तो यहाँ पे एक से दो मिनट के बाद जो है ये भुन जाएँगे। उसके बाद जो है हम फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पे इसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्याज, लहसुन, अदरक सब अच्छी तरह से भुन चुका है। अब यहीं पे हम डालेंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैं काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, आपके पास ना हो तो आप नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसमें इसे डाल दे और हाफ टी स्पून जितना इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और इससे ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डलते हैं। तो ध्यान रखें इस चीज़ का, बहुत कम मसाले में बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन के तैयार होती है। एक से दो मिनट जितना इस मसाले को आप भून ले। उसके बाद जो है ना ये बहुत ड्राई दिख रहा है, तो यहाँ पे हम डालेंगे पाँच से छः चम्मच जितना पानी। उसके बाद इसे हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे। मसाले को भूनना बहुत ज़रूरी है, इसी से ग्रेवी में टेस्ट जो है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो ध्यान रखें इस चीज़ का, मसाले को जो है बहुत अच्छी तरह से आप भून ले जब तक कि इससे बहुत अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। तो यहाँ पे जो है हम डालेंगे दो टमाटर का पेस्ट। तो टमाटर का पेस्ट डालना बहुत ज़रूरी है, इसे बिल्कुल भी आप स्किप ना करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ग्रेवी में। तो यहाँ पे मैंने टमाटर का पेस्ट डाल दिया। अब स्वाद के अनुसार नमक यहीं पे आप डाल दें। उसके बाद इसे हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए मसालों से। तो ध्यान रखें इस चीज़ का, मसाले को भूनना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे जो है इसे आप अच्छी तरह से ज़रूर से भून लें। तो यहाँ पे ढक्कन वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरह आप इसे बीच बीच में चलाते हुए भून ले। तो दो से तीन बार आप इसे ज़रूर से चेक कर ले ताकि ये नीचे से जले नहीं और बीच बीच में जो है ना आप इसे अच्छी तरह से भून ले। तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच से छः मिनट के बाद जो है मसाला अच्छी तरह से भून चुका है। अब जो है इसमें हम डालेंगे आलू। तो मैं यहाँ पे आलू डाल रही हूँ, अगर आप आलू पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चार आलू को इस तरह से कट करके डाल रही हूँ, आप अपने मनपसंद शेप में कट करके इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार आलू लिया है। अब आलू को भी हम मसालों के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे क्योंकि आलू का कच्चापन नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे इसे आप अच्छी तरह से ज़रूर से भून लें। दो से चार मिनट जितना मीडियम टू लो फ्लेम पे आप इसे भून सकते हैं। तो यहाँ पे आप चलाते हुए इसे भून लें ताकि मसाला जो है जले नहीं। ध्यान रखें मसाला को हमें जलाना नहीं है। तो यहाँ पे जो है ना मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे आप इसे भून सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने भून लिया है। अब इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद जो है ना यहीं पे हम डाल देंगे बड़ी जो हमने फ्राई करके रखा हुआ है।
उसे भी हम मसालों के साथ एक से दो मिनट जितना भून लेंगे ताकि मसाला जो है बड़ी के ऊपर अच्छी तरह से लिपट जाए। तो यहाँ पे जो है इस प्रोसेस को ज़रूर से करें। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया, उसके बाद इसे आप मिक्स करें। मिक्स करने के बाद एक से दो मिनट जितना इसे आप लगातार चलाते हुए पका लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से जो है बड़ी और आलू जो है मसाले के साथ भून चुकी है। अब यहीं पे हम डालेंगे पानी। तो पानी जो है बहुत अच्छी क्वांटिटी में डालना ज़रूरी है क्योंकि बड़ी जो है बहुत ज़्यादा पानी पी लेती है, यानी कि सोख लेती है। तो यहाँ पे मैं चार से पाँच कप जितना पानी डाल रही हूँ। तो इसी तरह आप भी पानी डालें। उसके बाद जो है ना इसे आप मिक्स करें। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। तो गरम मसाला हमने खड़ा बहुत सारा डाला हुआ है, तो यहाँ पे हम गरम मसाला की क्वांटिटी थोड़ा सा हम कम रखेंगे। हाफ टी स्पून इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। उसके बाद इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद जो है ना ढक्कन लगा के इसमें हम चार से पाँच सीटी लगा लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच सीटी आप ज़रूर से लगा लें। और ढक्कन खोलने के बाद अगर ये नहीं पकी होगी तो आप इसमें एक दो सीटी ज़्यादा लगा सकते हैं, क्योंकि ये बड़ी के ऊपर डिपेंड करती है बड़ी किस टाइप की है। मूंग दाल की बड़ी हो तो थोड़ा कम लगता है, या तो आपके पास अगर उड़द दाल की बड़ी बना रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। कुकर को ठंडा होने दे, उसके बाद इसे आप खोलें। खोलने के साथ ही आप देख सकते हैं इसका कलर और इसकी खुशबू जो है ना पूरे घर में बहुत ही अच्छी तरह से फैल चुकी थी और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी थी घर में। तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है खाने में। तो आप इस recipe को ज़रूर से एक बार ट्राई करें और बनाने के बाद अगर आपको recipe पसंद आए तो ज़रूर से मुझे comment बॉक्स में लिख के बताएं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना सुंदर सा कलर आया है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट थी ये। आप इसके साथ रोटी, चावल, पराठा कुछ भी खा सकते हैं। चावल के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैं आपको मिक्स करके दिखा रही हूँ, देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से ये बन के तैयार हुई है। तो आप इस recipe को जो है ना ज़रूर से एक बार ट्राई करें और बनाने के बाद अगर आपको recipe पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे मैं आपको मिक्स करके दिखा रही हूँ, ये देख सकते हैं। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना एकदम परफेक्ट है। इसी तरह का कंसिस्टेंसी चाहिए होता है चावल के साथ या रोटी के साथ खाने के लिए। ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।